राधे राधे दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो चलिए आज बनाते हैं आलू गोभी की भुजिया। भुजिया ना हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है, चाहे वो कोई भी सब्जी का हो। तो आज हम आलू गोभी की भुजिया बनाएंगे बिल्कुल अलग टेस्ट के साथ। आप इसे अचारी आलू गोभी की भुजिया कह सकते हैं, जिसे बनाना बहुत आसान, कोई मसाला नहीं चाहिए होता है इसमें। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको आलू गोभी कट करके ले लेना है। गोभी को थोड़ा छोटा छोटा कट करते हैं, देख सकते हैं कैसे। और आलू को पतला पतला लंबा लंबा कट किया जाता है। तो आलू को काट के ना पानी में रख दीजिएगा, नहीं तो थोड़ा ये काला हो जाता है। तो चलिए अब साथ में ना प्याज हरी मिर्ची भी कट करके ले लीजिएगा। कढ़ाई में तेल ले लीजिए, जो भी तेल आप खाते हैं। हमारे यहाँ इसे सरसों तेल में बनाया जाता है। आधा चम्मच काला सरसों, आधा चम्मच जीरा डाल दिए हैं। दोनों को फूटने तक भून लेंगे। उसके बाद इसमें डाल देंगे सबसे पहले गोभी, क्योंकि गोभी को ना थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है फ्राई होने में, और गोभी अच्छे से फ्राई हो तभी अच्छा टेस्ट आता है। गोभी को डाल के आप इसे थोड़ी देर पहले भून लीजिए। जब गोभी के ऊपर हल्का सा ब्राउन लेयर दिखने लगे ना, उसके बाद आप इसमें डाल दीजिए पहले प्याज और हरी मिर्ची। तीखा आप जैसा पसंद करते हैं ना उस हिसाब से मिर्ची डाल दीजिएगा, क्योंकि इसमें हम मिर्ची पाउडर नहीं डालेंगे। तो जैसा आप तीखा पसंद करते हैं उस हिसाब से मिर्ची ले लीजिएगा। साथ ही यहीं पे हम आलू भी डाल देंगे। अब इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तीन से चार मिनट आप इसे ढक के पका लीजिएगा। बीच में एक दो बार चला भी दीजिएगा। गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। तो यहाँ पे हम कवर कर दिए हैं। तीन चार मिनट तक हम इसे ढक के पकाए हैं। बीच में दो बार चेक भी किए थे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आलू के ऊपर एक ब्राउन सा लेयर आ गया है, प्याज भी सॉफ्ट हो गया है। तो अब यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे हल्दी नमक। तो बस इतना ही कुछ डालना होता है भुजिया में, स्वाद के अनुसार नमक और ज़रूरत के हिसाब से हल्दी। तो यहाँ पे हम एक चम्मच हल्दी डाल रहे हैं और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया। इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। दो मिनट के लिए हम इसे फिर से कर देंगे कवर। गैस का फ्लेम आपको मीडियम ही रखना है। अब आपको अचार ले लेना है। तो अगर आपके पास आम का अचार है, हमारे यहाँ ना इसे भरुआ आम का अचार कहा जाता है। ये जो मसाला होता है ना बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल होता है, बहुत सारी चीज़ों में हम ये मसाला यूज करते हैं। और अगर आपके पास आम का मसाला नहीं है, आम के अचार का मसाला नहीं है, तो आप कोई भी अचार ले सकते हैं और उसका मसाला ले लीजिए। जैसे कि ये नींबू का अचार है तो नींबू नहीं लेंगे, बस इसका मसाला हम ले लेंगे। अगर ये एक डेढ़ चम्मच आप इस भुजिया में डाल देंगे ना, यकीन मानिए इसका टेस्ट बिल्कुल चेंज हो जाएगा। बहुत अच्छा तीखा चटपटा सा फ्लेवर आपको मिलने वाला है। तो यहाँ पे चेक कर लीजिए, गोभी आलू सब पूरी तरह से पक चुका है। जब पक जाए ना तभी अचार का मसाला डालिएगा, क्योंकि ये थोड़ा खट्टा होता है ना, तो फिर पकने में इसको टाइम लगेगा। और यहाँ पे डेढ़ चम्मच हम नींबू के अचार का मसाला डाले हैं। इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और अब बिना कवर किए हुए आप इसे भूज लीजिए तब तक जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हल्का हल्का सा ब्राउन दिखने लगा है।
और ये बहुत अच्छे से भुजा चुका है, इसीलिए इसका नाम भुजिया होता है। अब इसमें हम डाल देंगे कटे हुए धनिया का पत्ता ढेर सारा, जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। इसे अच्छे से कर लीजिए मिक्स और इसे कर लीजिए सर्व गैस बंद करके। और रोटी पूरी पराठे किसी के साथ भी खा के देखिएगा, यकीन मानिए आप ना बार बार इसे बनाना चाहेंगे क्योंकि इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। रेसिपी अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।